इस तारीख पर गौर कीजिए दोस्तों, 2 नवंबर। 2 नवंबर को दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को प्रवर्तन निदेशालय यानी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के सामने पेश होना है। अभी से इस बात को लेकर सुगबुगाहट है कि क्या Arvind Kejriwal को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। दूसरी बड़ी सुगबुगाहट, क्या भारतीय जनता पार्टी सरकार और उसकी एजेंसीज आम आदमी पार्टी को खत्म कर देना चाहती है? मगर सबसे बड़ी बात जिसकी चर्चा हम आज अपने शो में करेंगे दोस्तों, क्या सुप्रीम कोर्ट के जजों ने chief justice of India D Y Chandrachud ने क्या कहा था उसी की अनदेखी कर दी जब उन्होंने ManishSisodia को बेल नहीं दी?
न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे।
दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि ManishSisodia के बेल का मामला आया था शराब घोटाले में और सुप्रीम कोर्ट ने उसे सिरे से खारिज कर दिया। दिलचस्प बात यह थी कि इससे पहले जब बहस चल रही थी तब सुप्रीम कोर्ट के जज ये कह रहे थे कि इस वक्त ऐसा कोई सबूत नहीं है और जो दलील एजेंसीज पेश कर रही हैं वो दो मिनट नहीं टिकने वाली। इन तमाम बातों के बावजूद ManishSisodia को बेल नहीं मिलती। मगर आज जो मुद्दा मैं आपके सामने रख रहा हूं कि क्या सुप्रीम कोर्ट के जजों ने chief justice of India D Y Chandrachud के आदेश की अनदेखी कर दी। अब आप कहेंगे कि मैं उनके किस फरमान की बात कर रहा हूं, तो याद कीजिए आज से कुछ महीने पहले की बात है दोस्तों, अप्रैल की बात है। आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं अभिषेक मनु सिंघवी विपक्ष का प्रतिनिधि बनकर सुप्रीम कोर्ट में गए थे और उन्होंने कहा था कि जिस तरह से मोदी सरकार एजेंसीज के सहारे विपक्ष पर निशाना साध रही है, सुप्रीम कोर्ट इसका संज्ञान ले और कोई एक्शन ले। मगर उस वक्त chief justice of India D Y Chandrachud ने इस अपील को खारिज कर दिया था और अपील को खारिज करते हुए यह कहा था कि हम केस दर केस उसके मेरिट्स पर लेंगे, यानी कि अगर आप हमारे पास एक खास केस लेकर आएंगे तो हम उस पर फैसला करके अपनी राय देंगे। तो आपके सामने केस था ManishSisodia का। अदालत जिरह के दौरान कई बातें कह रही थी, सुप्रीम कोर्ट बहस के दौरान कई चीजें कह रही थी, मगर जब फैसला आया तो बहस के दौरान जो जो बातें सुप्रीम कोर्ट ने कही उसे उन्होंने पूरी तरह से पलट दिया। आपके सामने ManishSisodia का इकलौता मामला, इंडिविजुअल केस आया था, मगर ManishSisodia को राहत नहीं मिली। दोस्तों, मैं आपको बतलाना चाहूंगा, कि कल जब ManishSisodia की बेल को खारिज कर दिया गया, तब अदालत में दो बहुत दिलचस्प पहलू सामने उभर कर आए और मैं चाहूँगा आप उस पर गौर करें। सबसे पहले आपके स्क्रीन पर अंग्रेजी में है, मैं फिर उसका हिंदी में अनुवाद करूँगा। Supreme Court refuses to accept ED's allegation that 2 crores 20 lakh rupees were paid as bribe to ManishSisodia by Amit Arora, since such an allegation is not there in the charge sheet filed by the CBI in the predicate offense. यहां पर सुप्रीम कोर्ट साफ तौर पर कह रहा है कि सीबीआई ने जो चार्जशीट फाइल की है उसमें 2 करोड़ 20 लाख की घूस का जिक्र नहीं है जो कथित तौर पर ManishSisodia को दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट यहां साफ तौर पर कह रहा है कि हम मानने को नहीं तैयार हैं ईडी के उस दावे को कि ManishSisodia को 2 करोड़ 20 लाख रुपए दिए गए थे। जब सुप्रीम कोर्ट यह दावा कर रहा है, बावजूद इसके ManishSisodia की बेल को खारिज कर दिया जाता है। अब इस दूसरे पहलू पर गौर कीजिए। Supreme Court says that ED's allegation that rupees 100 crores was actually paid by the liquor group to former Delhi Deputy Chief Minister ManishSisodia is somewhat a matter of debate. Supreme Court ने यह भी कहा कि यह जो दावा किया जा रहा है कि ManishSisodia को 100 करोड़ रिश्वत दी गई थी, यह बहस का मुद्दा है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में दो चीजों का जिक्र किया। पहली बात, ईडी के उस दावे को खारिज कर दिया कि ManishSisodia को 2 करोड़ 20 लाख की रिश्वत दी गई। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट इस बात को भी नहीं मान रहा कि 100 करोड़ की रिश्वत दी गई। मगर बावजूद इसके ManishSisodia की बेल को खारिज कर दिया गया, यह कहते हुए कि 338 करोड़ का मनी ट्रांसफर हुआ है। यह भी कहा गया कि अगर अगले 6 महीने में ट्रायल सही दिशा पर नहीं चला और उचित कार्रवाई जांच एजेंसीज ने नहीं की तो ManishSisodia बेल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि अगर आप इस आदेश पर गौर करें तो ManishSisodia ने रिश्वत ली है, खुद सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि इसके कोई प्रमाण नहीं है, फिर भी उनकी बेल को खारिज कर दिया गया है। अब मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूं दोस्तों, और यह अपने आप में बहुत बड़ी विडंबना है, अंग्रेजी में और फिर मैं इसका हिंदी में अनुवाद करूंगा। Detention or jail before being pronounced guilty of an offense should not become punishment without trial. Supreme Court ने खुद कहा कि भाई गुनहगार साबित होने से पहले जेल में नहीं रखा जाना चाहिए और प्रक्रिया सजा नहीं बन जानी चाहिए। फिर से पढ़िए दोस्तों, detention or jail before being pronounced guilty of an offense should not become punishment without trial.
यानी कि बगैर कानूनी कार्रवाई के आपको सजा मिल जाए और आपको जेल में रखा जाए, आपको हिरासत में रखा जाए, और वो भी गुनाहगार साबित होने से पहले। तो मैं मिलॉर्ड से अपील करना चाहूँगा कि मिलॉर्ड, जब आप खुद कह रहे हो कि Manishsisisodia ने रिश्वत नहीं ली और आप खुद कह रहे हो कि गुनाहगार साबित होने से पहले जेल में रखा जाना नहीं चाहिए क्योंकि वो कानूनी कार्रवाई से पहले सजा जैसी हो जाती है, तो क्या ये दोनों चीजें विरोधाभासी नहीं है या फिर हमारी समझ में कुछ गड़बड़ है? दोस्तों, एक बात तय हो गई है कि भारतीय जनता पार्टी हर कीमत पर आम आदमी पार्टी को कुचलना चाहती है और मुद्दा यहां आम आदमी पार्टी का नहीं है, मुद्दा है INDIA गठबंधन को एक स्पष्ट संदेश देने का। मुद्दा यह है कि सुधर जाओ वरना कुचल दिए जाओगे। आम आदमी पार्टी, जाहिर सी बात है दोस्तों, इस मुद्दे को लेकर उग्र तेवर में है। पार्टी के नेता आतिशी मार्लेना जो है वो खासी उग्र दिखाई दे रही हैं। उनका यह कहना है कि हम जेल जाने से नहीं डरते। सुनिए आतिशी क्या कह रही हैं।
भारतीय जनता पार्टी को आम आदमी पार्टी से डर लगता है। दिल्ली और पंजाब में हो रहे हर काम से डर लगता है, फ्री बिजली से डर लगता है, अच्छे स्कूलों से डर लगता है, मोहल्ला क्लिनिक से डर लगता है। इसीलिए वो झूठे केस करके आम आदमी पार्टी के नेताओं को जेल में डालना चाहती है, पार्टी को खत्म करना चाहती है। इसी साजिश के तहत 2 नवंबर को Arvind Kejriwal को ईडी ने समन किया। उन पे झूठा केस लगा के उनको गिरफ्तार करना चाहते हैं ईडी वाले, भारतीय जनता पार्टी वाले। पर मैं भारतीय जनता पार्टी को बता दूं कि हम जेल जाने से नहीं डरते, हम उनके झूठे केसेस से नहीं डरते, हम देश के लोगों के लिए, देश के हर आम आदमी के लिए काम करते रहेंगे।
आम आदमी पार्टी चीख चीख कर यह कह रही है कि भारतीय जनता पार्टी आम आदमी पार्टी को खत्म कर देना चाहती है। उनका यह कहना है कि Arvind Kejriwal दिल्ली के चुने हुए मुख्यमंत्री हैं और ऐसे में एक चुने हुए मुख्यमंत्री पर इस तरह से दबिश शॉकिंग है। सुनिए सौरभ भारद्वाज क्या कह रहे हैं।
जैसा कि खबर आ रही है कि अब केंद्र सरकार की ईडी ने दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री Arvind Kejriwal जी को समन भेजा है दो तारीख का। इससे ये बात साफ हो जाती है कि केंद्र सरकार का एक ही मकसद है, किसी तरीके से आम आदमी पार्टी को खत्म कर देना, और इसके लिए वो कोई कसर नहीं छोड़ रहे, किसी तरीके से कैसे भी फर्जी केस बना के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी को जेल में बंद किया जाए और आम आदमी पार्टी को खत्म किया जाए।
मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा दोस्तों, कुछ दिनों पहले सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया था और उस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था कि दिल्ली के जो तमाम ब्यूरोक्रेट्स हैं, नौकरशाह हैं, वो चुनी हुई सरकार यानी Arvind Kejriwal को रिपोर्ट करेंगे। यह सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, याद है आपको? मगर तब संसद में एक अध्यादेश लाया जाता है और सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले को पलट दिया जाता है। और अब स्थिति क्या है? अब स्थिति यह है कि जो तमाम ब्यूरोक्रेट्स हैं वो मोदी सरकार द्वारा नियुक्त उपराज्यपाल को रिपोर्ट करेंगे। ऐसे में चुनी हुई सरकार के क्या मायने हैं? बड़ा सवाल यह कि क्या भारतीय जनता पार्टी अपनी हार को अब तक नहीं पचा पाई है कि वो इस तरह से विपक्ष पर निशाना साध रही है? खासतौर से उन्होंने दिल्ली की जनता को अब तक माफ नहीं किया है कि पहले आम आदमी पार्टी के तीन नेता संजय सिंह, सत्येंद्र जैन, ManishSisodia जेल में, अमानतुल्लाह खान उस पर भी एक्शन, और अब 2 नवंबर को Arvind Kejriwal जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि हो सकता है कि अब अगला नंबर Arvind Kejriwal का हो। ये सब क्या चल रहा है दोस्तों? देखिए, मुद्दा सिर्फ Arvind Kejriwal का नहीं है। मुद्दा यह है कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो भी सवाल करेगा, जो भी अपनी आवाज बुलंद करेगा, उसका यही हश्र किया जाएगा। आप देख सकते हैं कि आए दिन राहुल गांधी को घेरने के प्रयास होते रहते हैं। राहुल गांधी अडानी पर सवाल उठाते हैं और अगले ही दिन उनके खिलाफ जो मानहानि का केस है वो सक्रिय हो जाता है। वो मानहानि का मामला जो एक अरसे से दफन था वो सक्रिय हो जाता है। फिर एक के बाद एक गुजरात की दो अदालतें उन्हें मानहानि के केस में अधिकतम सजा सुना देते हैं, उनकी सांसदी चली जाती है, मगर फिर सुप्रीम कोर्ट उन्हें राहत देता है दोस्तों, यह कहते हुए कि आखिर जो लोअर कोर्ट्स थे उन्होंने इस मामले में राहुल गांधी को दो साल की अधिकतम सजा क्यों दी? क्योंकि अगर उन्हें दो साल से सिर्फ एक दिन भी कम की सजा मिलती तो उनकी सांसदी बची रहती। राहुल गांधी की सांसदी चली गई, उन्हें घर से निकाल दिया गया और समानांतर तौर पर राहुल गांधी को बदनाम करने का एक पूरा प्रोपेगेंडा भाजपा चलाती रहती है। यानी कि भाजपा उन लोगों को माफ नहीं करती जो अडानी पर सवाल उठाते हैं और जो प्रधानमंत्री Narendra Modi से कठोर कठिन सवाल करते हैं। और राहुल गांधी से इनकी दिक्कत यह है कि राहुल गांधी न सिर्फ प्रधानमंत्री Narendra Modi की कमजोर नब्ज पर वार करते हैं, बल्कि वो RSS पर भी तीखे सवाल करते हैं।
इसीलिए मुद्दा सिर्फ Arvind Kejriwal को संदेश देना या 2 नवंबर को उनकी संभावित गिरफ्तारी या आम आदमी पार्टी को खत्म करने को लेकर नहीं है। मुद्दा है विपक्ष को एक संदेश देना। आज की तारीख में विपक्ष का हर बड़ा नेता, उसकी गर्दन पर एजेंसीज की तलवार लटक रही है। कुछ विपक्ष के नेता पीछे हट गए हैं, डर से गए हैं, कुछ मुकाबला कर रहे हैं, मगर हर एक के सिर पर एजेंसीज की तलवार वो लटक रही है। और हां, आम आदमी पार्टी को भी एक नसीहत। दोस्तों, याद कीजिएगा, आज से कुछ सालों पहले, आज से 10-12 साल पहले, साल 2012-13, 11-12-13 में एक आंदोलन हुआ था। मैं उसे फ्रॉड आंदोलन कहता हूं, क्योंकि इस देश का लंबा चौड़ा इतिहास रहा है दोस्तों आंदोलनों का। इस आंदोलन का नाम था अन्ना आंदोलन। विडंबना यह है कि इस आंदोलन का साथ मेरे जैसे पत्रकारों ने भी दिया था, क्योंकि हमें लगता था कि एक ऐसे आंदोलन की जरूरत है जिसमें भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज बुलंद करने की जरूरत है। कई लोगों को लग रहा था कि अन्ना आवाज है भ्रष्टाचार के खिलाफ, और इसी आंदोलन में Arvind Kejriwal और आम आदमी पार्टी के कई नेता शामिल थे। आज तमाम भ्रष्टाचार के आरोप हैं, अडानी को लेकर प्रधानमंत्री कटघरे में हैं, सीएजी रिपोर्ट्स में चाहे अयोध्या हो, चाहे आयुष्मान योजना हो, इन तमाम मुद्दों को लेकर सवाल किए जा रहे हैं, मगर अन्ना हजारे न जाने किस कोने में दुबके हुए बैठे हैं। वो कुछ बोलने की कोशिश करते हैं मगर वो चुप करा दिए जाते हैं। कहां है अन्ना हजारे? और सबसे बड़ी बात, कितना बवाल किया गया था लोकपाल, लोकपाल, लोकपाल को लेकर। कहां है लोकपाल? कहां दफन हो गया लोकपाल? क्योंकि हमसे वादा किया गया था कि लोकपाल बिल आएगा तो करप्शन खत्म हो जाएगा। अब तो एजेंसीज ही जांच नहीं करती करप्शन के मामले की। सीएजी अगर सरकारी योजनाओं में भ्रष्टाचार को लेकर खुलासा करता है तो उसके 3 अधिकारियों का ट्रांसफर कर दिया जाता है। यह है अमृतकाल। मगर आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं कि मैं लोकपाल बिल की बात क्यों कर रहा हूं, मैं अन्ना हजारे, Arvind Kejriwal की बात क्यों कर रहा हूं? तो ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कहने जा रहा हूं। दोस्तों, जब अन्ना आंदोलन हुआ था ना, तब इसी मंच से कई भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज बुलंद करने वाले लोग कहते थे कि जो नेता भ्रष्टाचार करता है उसे फांसी पर लटका दिया जाए। हां, मंच पर लोग कह रहे थे काला धन लाया जाना चाहिए। यही नहीं, जो भ्रष्टाचार करता है उसे बगैर कार्रवाई के उसे जेल में डाल दिया जाना चाहिए। Arvind Kejriwal भी ऐसी ऐसी बातें करते थे। आज विडंबना देखिए दोस्तों, मामला प्रमाणित नहीं हो रहा है, मगर ManishSisodia जेल में है, उन्हें बेल नहीं मिल रही है। संजय सिंह अडानी पर सवाल उठाते हैं, जेल में। सत्येंद्र जैन जेल में।
इनके खिलाफ कोई मुद्दा प्रमाणित नहीं हुआ है, कानूनी कार्रवाई चल रही है, इनके लिए प्रक्रिया ही सजा बनकर रह गई है। और यह विडंबना है कि वो Arvind Kejriwal जो अन्ना आंदोलन के दौरान आवाज बुलंद करके कहा करते थे कि भ्रष्टाचारी को जेल में डालो, या इनके सहयोगी कहते थे कि भ्रष्टाचारी को फांसी दो, आज उन्हीं Arvind Kejriwal पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। मकसद साफ है दोस्तों, मकसद है INDIA गठबंधन को खत्म कर देना। मगर सबसे दिलचस्प बात कि supreme court chief justice of India D Y Chandrachud के उसी आदेश की अनदेखी कर रहा है जिसमें उन्होंने कहा था कि हम राजनीतिक दलों के लिए सरकारी एजेंसीज के दुरुपयोग के लेकर कोई आदेश पारित नहीं करेंगे, मगर आप हमारे सामने इंडिविजुअल केसेस लेकर आइए, व्यक्तिगत मामले लेकर आइए, हम उस पर फैसला सुनाएंगे। फैसला सुना दिया है और ManishSisodia अब भी जेल में है। हालांकि अदालत कह रही है कि भाई भ्रष्टाचार या रिश्वत कहीं कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। अदालत यह भी कह रही है कि जिस तरह के प्रमाण एजेंसीज के पास हैं वो दो मिनट अदालत में नहीं टिकेंगे। ये तमाम मुद्दे हैं जो इस देश के नागरिक के मन में असमंजस पैदा कर रहे हैं। आखिर क्यों? इस सवाल का जवाब या तो मिलॉर्ड जाने या आप देश की जनता। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।